अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की महासचिव एवं सिरसा लोकसभा क्षेत्र से इंडिया गठबंधन की कांग्रेस उम्मीदवार कुमारी सैलजा ने सिरसा की हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि भाजपा के राज में 10 साल में हर वर्ग दुखी हुआ है, गरीब व मध्यम वर्ग की स्थिति सबसे ज्यादा गंभीर बनी है। बीजेपी के राज में बेरोजगारी पिछले 45 वर्षों में चरम पर पहुंच चुकी है। भ्रष्टाचार खत्म करने की बजाय भाजपा ने इलेक्ट्रोल बॉन्ड के जरिए धन इकट्ठा करने का काम किया। उन्होंने कहा कि महंगाई,बेरोजगारी, भ्रष्टाचार और पेपर लीक मामलों में बीजेपी ने देश को नंबर वन बना दिया है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि सर्वे में आप लोगों ने कुमारी सैलजा का सिरसा भेजने की बात कही थी और मैं आपके बीच आ गई हूं। अब चुनाव आपका है और आप लोगों ने पहले मेरे पिता चौधरी दलबीर सिंह को व बाद में मुझे अपने प्यार और आशीर्वाद दिया, अब वैसे ही और आशीर्वाद और प्यार देना और सांसद बनने के पाँच साल तक आपकी समस्याओं का हल करना मेरा काम होगा। इसी तरह की राजनीतिक खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहें Jugaadin News के साथ।